नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। आज बहुत अच्छी रनिंग आपको देखने को मिलेगी 1600 मीटर की। आप देखेंगे इसमें एआरओ हमीरपुर ऊना बिलासपुर की भर्ती में डिस्ट्रिक्ट ऊना के बच्चों ने ज़बरदस्त रनिंग का यहाँ पे मुजाहरा करवाया। आप देखेंगे रनिंग के प्रदर्शन में युवाओं ने अपना दमखम भी लगाया। आप देखेंगे मौसम साफ़ है और ऐसी रनिंग देखने को बहुत कम मिलती है। आप देख रहे हैं डेढ़ सौ से ज़्यादा बच्चे इस ग्राउंड ट्रैक में दौड़ रहे हैं और दौड़ते समय फर्स्ट राउंड में ये बड़े आराम से सारे के सारे युवा मज़े से दौड़ रहे हैं, क्योंकि अगर पहले ही राउंड में इन्होंने दमखम लगा दिया तो आखिर में क्या बचेगा। लेकिन मज़ेदार बात ये रहती है कि जिन लोगों ने बहुत कड़ी मेहनत की होती है वो गुदड़ी के लाल होते हैं और जैसे जैसे रनिंग का काफिला बढ़ता जाता है वैसे वैसे वे अपना प्रदर्शन भी ज़बरदस्त करते रहते हैं। आप पहले राउंड के बाद आगे आप देखिए, आपको तीन लोग, सरदार जी और अन्य लोग जो हैं वो आपको मिलेंगे जो आगे हैं। लेकिन जैसे जैसे ये कारवां आगे बढ़ता जाएगा, फर्स्ट राउंड पूरा हो चुका है और ये सेकंड राउंड यहाँ पे स्टार्ट हो चुका है। आप देखेंगे सेकंड राउंड में भी लगभग जो हैं पचास बच्चे जो हैं वो इकट्ठे दौड़ते आपको नज़र आ रहे हैं। आप देखेंगे साइड से एक लड़का जो है रेड ऑरेंज शर्ट वाला वो लीड करके थोड़ा आगे आ चुका है और धीरे धीरे वो कारवां को आगे बढ़ाता जा रहा है। आ, रनिंग जो है मज़ेदार है जिसकी हम बात कर रहे थे। जिन युवाओं ने खूब पसीना बहाया है उन्हें आज यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। वो बहादुर वो इस मैदान में ज़बरदस्त अपनी रनिंग का रनिंग का प्रदर्शन करेंगे। आप देखेंगे ये डिस्ट्रिक्ट ऊना की ये भर्ती है और इसमें ज़्यादातर ये माना गया है हिमाचल में डिस्ट्रिक्ट ऊना के जो युवा होते हैं बहुत ज़बरदस्त तरीके से रनिंग में पार्टिसिपेट करते हैं। पिछले कुछ वर्षों में भी ऊना के युवा जो हैं बहुत ज़्यादा संख्या में भारतीय सेना में चयनित होकर गए हैं। आपको बता बता दें हिमाचल में सबसे पहले अकेडमी जो खुली थी वो ऊना में ही थी। आज ऊना में कई अकेडमीज़ हैं और उस उन्हीं अकेडमी के चलते नंबर वन पे हिमाचल अकेडमी, उसके बाद Career Point Defence Academy, उसके बाद कई अन्य अकेडमी यहाँ पे खुली। लेकिन अगर आप देखें उन बच्चों को अकेडमी का भी फ़ायदा लेते हुए आप देखेंगे ऑरेंज शर्ट के युवा ने थोड़ा गैप डाल दिया और पीछे साथ में इसके दो युवा और ये तीसरा राउंड स्टार्ट है। और देखेंगे आप कि लगभग अब ये गैप जो है युवाओं के बीच बढ़ता जा रहा है और वहीं युवाओं का भी जो <clears throat> रोमांच है वो इसमें बढ़ता नज़र आ रहा है। आप देखेंगे इस दौड़ में जैसे कि हम बात कर रहे थे, वैसे तो हिमाचल के हर युवा में भारतीय सेना के लिए एक जज्बा जुनून आपको देखने के लिए मिलेगा। हम पिछले कई वर्षों से आर्मी की ट्रेनिंग करवा रहे हैं और ये देखते आ रहे हैं कि युवाओं के अंदर, हिमाचल के युवाओं के अंदर देशभक्ति का कुछ अलग ही जज्बा आपको देखने को मिलेगा, जो अन्य राज्यों से इनको अलग करता है। आज भी पूरे भारत में हिमाचल के डोगरा और हिमाचल के लोगों की बहुत ही सराहना की जाती है, क्योंकि हिमाचल के लोग, हिमाचल के युवा आज भी भारतीय सेना में अपने प्रदर्शन शौर्य के नाम से जाने जाते हैं। अभी आप रनिंग में देखिए <clears throat> जो फिनिशिंग की तरफ बढ़ रहा है, अभी चौथा राउंड स्टार्ट होगा और आप देखेंगे रेड शर्ट जो ऑरेंज शर्ट का जो युवा है उसको धीरे धीरे पीछे से एक और युवा जो है वो उसको चौथे राउंड में काटता हुआ नजर आ रहा है। और आप देखें बहुत अच्छा सुंदर गैप इन्होंने डाला हुआ है और बहुत ही दमदार तरीके से ये लड़का अपनी बढ़त को बढ़ाए हुए है <clears throat> और उसने पीछे ऑरेंज शर्ट के युवा को पीछे छोड़ दिया। ऐसे लग रहा है जैसे कोई मिल्खा है जो ग्राउंड पे दौड़ रहा है। ये जुनून का जुनून और जज्बा है इन युवाओं में जो इन्हें दिन रात सोने नहीं देता है। आप देखें एक अच्छा खासा गैप इसमें डाल रखा है और लगभग पीछे सात युवा भी इनके बिल्कुल बीस पच्चीस मीटर की दूरी पे रनिंग करते नज़र आ रहे हैं। आप बहुत ही ज़बरदस्त नज़ारा यहाँ पे है लास्ट राउंड की तरफ बढ़ते हुए, और ये युवा ने <clears throat> बहुत ज़बरदस्त तरीके से एक सुंदर गैप डालते हुए लगभग सौ मीटर का गैप और गैप को बढ़ाते हुए ये सौ से डेढ़ सौ मीटर की तरफ जा रहा है। आप देखेंगे इस युवा ने <clears throat> बहुत अच्छे तरीके से रनिंग को करते हुए, और अगर आप फिर से देखें तो जो ऑरेंज शर्ट का जो युवा है उसने फिर से जो दूसरा लड़का आगे हुआ है उसको साथ में कवर किया है और दोनों लगभग बराबर की तरफ पहुंच रहे हैं। और इन लड़कों ने जो पीछे आ रहे युवा हैं उनमें सौ मीटर का गैप डाल दिया है। तो लगभग आप देखें पाँच मिनट छः मिनट पाँच मिनट छः सेकंड के अंदर इन युवाओं ने ये पहला खाना प्राप्त किया। और इसके पीछे अभी हम देखेंगे कितने लोगों को ये पहले खाने में लेते हैं, इन पहले उसमें लेते हैं। तो ये लगभग जो हैं एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और दस, दस युवा जो हैं, ग्यारह ग्यारह युवा जो हैं वो इन्होंने फर्स्ट उसमें खाने में लिए हैं। और वहीं जो अन्य युवा हैं वो दूसरे लगभग जो हैं पच्चीस से छब्बीस लोग जो हैं वो दूसरे इसमें लिए हैं। युवाओं को मैं यही कहना चाहते हैं हम कि अगर आप जुनून और जज्बे के साथ अपनी मेहनत करेंगे तो निश्चित तौर से आप सफल होंगे। जय हिंद, जय भारत, जय हिंद, जय।